आज के वीडियो में हम लोग Class 12th political science का प्रीवियस सत्र में पूछे गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं, ठीक है। टोटल यहाँ पर 20 MCQ क्वेश्चन कवर करेंगे और ये क्वेश्चन जो है ना वो हजारों क्वेश्चन से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्यों? क्योंकि ये आपका पिछले साल में पूछे गए क्वेश्चन आंसर है। इसके बारे में Jac Board ने भी बता दिया है कि जो Question bank यानी जो पिछले सत्र में पूछे गए क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अच्छा, एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। जैसे मैं Question bank वाला क्वेश्चन लाता हूँ ना तो बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सर Question bank वाले क्वेश्चन कहाँ अभी रिलीज हुआ है सर, Jac Board ने तो जारी ही नहीं किया है। तो उनको समझाना चाहूँगा, Question bank का मतलब होता है पिछले साल में पूछे गए क्वेश्चन। तो Jac Board जारी करता है या नहीं करता उससे कोई मैटर नहीं है, आप लोग समझो बाबू। यहाँ पर बात इस चीज़ की है कि पिछले साल में जो क्वेश्चन पूछा गया है उसका हम लोग सेट प्रैक्टिस कर रहे हैं, यानी उसके क्वेश्चन को देख रहे हैं कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं Jac Board के द्वारा। उससे आपको अनुमान भी लगेगा कि हाँ इस तरीके से हम लोग तैयारी करेंगे। तो यही आपका Question bank, ठीक है। हाँ, हालांकि Jac Board हर साल ये चीज़ जुमलाबाजी करता है। Question bank हम लोग अच्छे से जारी करेंगे जिसमें जिसमें MCQ क्वेश्चन रहेगा, साथ ही साथ 3 नंबर वाले क्वेश्चन रहेंगे, साथ ही साथ 5 नंबर वाले क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पर साल वाइज है ना, यानी ईयर वाइज है, वो सेट करेगा इसी क्वेश्चन को, इसी क्वेश्चन को। जी हाँ, ये चीज़ हर एक साल बोलता है Jac Board, लेकिन कभी भी जारी नहीं करता है। तो क्यों देर करेंगे हम लोग, Jac Board के चक्कर में क्यों रहेंगे जब आपके टीचर यहाँ पर सारा कुछ अवेलेबल करवा रहे हैं वीडियो के माध्यम से। तो आप लोग क्वेश्चन की तैयारी कीजिए, ठीक है। अगर जारी कर भी देता है ना तो उसको रिवीजन कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को कवर करते हैं। मेहनत कीजिए, धीरे धीरे जैसे चींटी मेहनत करती है ना उसी तरीके से आप भी मेहनत कीजिए। याद रखिएगा जब आपका एग्जाम का टाइम आएगा ना उस वक्त देखिएगा जो स्टूडेंट बड़े बड़े यूट्यूबर के चक्कर में अभी फंसे हुए कि वो वीडियो डालेंगे उसके बाद हम तैयारी करेंगे, भाई उसका वाट लगने वाला है, ठीक है। डिप्रेशन में जाएंगे और इसके अलावा कुछ भी नहीं होगा, इसीलिए मेहनत करते रहिए, ठीक है। खुद से भी कीजिए, वीडियो के माध्यम से भी कीजिए। तो पहला क्वेश्चन क्या आपका, किस भाषा के आधार पर 1953 में आंध्र प्रदेश का गठन हुआ था? यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन तेलुगु भाषा, मलयालम, कन्नड़ या फिर तमिल। इसका उत्तर हो जाएगा तेलुगु भाषा के आधार पर। आपको पता होगा आंध्र प्रदेश में तेलुगु भाषा को प्राथमिकता दी जाती है, वहां पर वही भाषा बोली जाती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दूसरा आपका, वर्तमान में कौन आसियान का सदस्य नहीं है? पहला ऑप्शन आपका फिलीपींस, दूसरा आपका अल्जीरिया, तीसरा आपका इंडोनेशिया, चौथा आपका मलेशिया। तो यहाँ पर देखिए इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी अल्जीरिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरा नंबर, पूर्वोत्तर भारत के 7 बहनों में कौन सा राज्य शामिल नहीं है? सबसे पहले आप ये वर्ड समझिए, पूर्वोत्तर भारत होता क्या है, पूर्वोत्तर किसे कहते हैं? तो याद रखिएगा मैप में ऊपर की दिशा में उत्तर होता है, ठीक है। आज के डेट में जो मैं आपको बता रहा हूं इसको भूलिएगा नहीं, बहुत काम आएगा। नीचे होता है दक्षिण, इधर होता है आपका पूरब, ठीक है, इधर होता है आपका पश्चिम। ये चीज़ कभी भी नहीं भूलना है। अगर ये चीज़ भूल जाओगे तो समझिए कि इतिहास, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस आपका कोई भी काम नहीं देने वाला। यहाँ पर क्या बोला गया है, पूर्वोत्तर भारत, पूर्व और उत्तर, तो यहाँ पर आपका पूर्व और यहाँ पर है उत्तर, तो ये वाला भाग, ठीक है, इसी को बोला जाता है पूर्वोत्तर भाग। तो भारत के अगर नक्शे में देखा जाए तो यहाँ पर आपका जम्मू कश्मीर और इधर जो आ जाता है ना, इधर नागालैंड, मिजोरम, आसाम, यहीं पर टोटल सात राज्य है, उसी को बोला जाता है सात बहनों के नाम से, ठीक है। तो उन सात राज्यों के बारे में आप लोग डिटेल से बुक में देख लीजिएगा, किसी मैप में देख लीजिएगा, ठीक है। वहां पर जो भी सात राज्य है वहां पर कौन सा एक राज्य शामिल नहीं है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। ऑप्शन के अनुसार बताइए। पहला यहाँ पर दिया हुआ जम्मू और कश्मीर, क्या वहां पर है? या फिर यहाँ पर देखिए नागालैंड या फिर मेघालय या फिर मिजोरम। इसका सही उत्तर क्या होगा? क्योंकि देखिए नागालैंड ना वहाँ पर है, मेघालय भी है, मिजोरम भी है, लेकिन जम्मू कश्मीर कहाँ पर है? तो जम्मू कश्मीर आपका ऊपर की ओर है, उत्तर की ओर है, है ना, यहाँ पर है। जबकि यहाँ पर ना ये सारे जो नागालैंड, मिजोरम, ये सारे चीज़ है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका उत्तर हो जाएगा जम्मू कश्मीर, जो सात बहनों वाले राज्य में शामिल बिल्कुल भी नहीं है। आगे बढ़ते हैं next question four number, question number four क्या आपका 1971 के आम चुनाव में इंदिरा गांधी ने कौन सा नारा दिया था? देखिए दहेज हटाओ या गरीबी हटाओ या भ्रष्टाचार हटाओ या बेरोजगारी हटाओ। इसका सही उत्तर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर बी, गरीबी हटाओ। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव नंबर, उन्नीस सौ बासठ में भारत का किस पड़ोसी देश के साथ युद्ध हुआ था? उन्नीस सौ बासठ की बात हो रही है, पाकिस्तान, चीन, श्रीलंका या बांग्लादेश। इसका सही उत्तर हो जाएगा चीन के साथ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या आपका उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सड़सठ तक भारत में किस राजनीतिक दल का प्रभुत्व रहा था? देखिए इतने सालों तक अगर किसी पार्टी का जो प्रभुत्व, कहने का मतलब है वो जीती थी, ठीक है, इतने वर्षों तक वो जीती थी, तो वो कौन सी पार्टी थी? क्या बीजेपी थी या जनता दल या कांग्रेस या शिवसेना? सही उत्तर है आपका कांग्रेस, ठीक है। सेवन नंबर क्वेश्चन क्या आपका, ओजोन परत में हो रहे तीव्र क्षय के कारण कौन सी किरण पृथ्वी के वातावरण को नुकसान पहुंचा रही है? थोड़ा सा इसको डिटेल से समझिए, वैसे बहुत सारे स्टूडेंट को पता होगा ओजोन परत क्या होता है, वायुमंडल का एक परत होता है, बहुत सारे परत होते हैं वायुमंडल में। तो ओजोन परत क्या करता है, जो हानिकारक किरणें होती है, सूर्य की किरणें जब आती है ना पृथ्वी में, तो पहले वायुमंडल से होकर गुजरती है, तो जो हानिकारक किरणें होती है जैसे कि गामा रे या फिर देखा जाए तो ये इंफ्रा रे है ना, या फिर अल्ट्रा वायलेट रे, तो ये सारे किरण क्या होते हैं हमारे शरीर को या फिर देखा जाए तो हमारे पर्यावरण को नुकसान पहुंचाती है। और इसी किरण को ये क्या करता है, जो ओजोन परत है वो रोकता है, ठीक है, जिससे वातावरण को कोई भी नुकसान नहीं होता है। तो कौन सा किरण है, तो अल्ट्रा वायलेट किरण है, ठीक है, जिसको शॉर्ट में बोला जाता है यूवी रे, ठीक है। तो ये जो किरण है ना, ये हमारे त्वचा में अगर डायरेक्ट पड़ेगी तो त्वचा कैंसर हो जाएगा, इसीलिए ओजोन परत बहुत इंपॉर्टेंट परत है। आगे बढ़ते हैं next question eight number, question number eight के आपका निम्न में से कौन सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य नहीं है? चीन, ब्रिटेन, फ्रांस या फिर इटली। तो क्वेश्चन नंबर एट का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी इटली। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन नंबर, उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ के विघटन के उपरांत कौन सा देश महाशक्ति के रूप में उभरा?
आप लोग जरूर पढ़े होंगे शीत युद्ध। शीत युद्ध में दो देश यानी दो खेमे में पूरा विश्व बट चुका था। एक था आपका यूएसए यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और दूसरा था आपका सोवियत संघ रूस, ठीक है। तो दोनों खेमे में बटने के बाद जब सोवियत संघ रूस का विघटन हो गया, ये टूटने लगा पूरे तरीके से। यहाँ पर बहुत सारे गणराज्य मिलकर इस रूस का यानी सोवियत संघ का निर्माण हुआ था। तो उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पर टूटना स्टार्ट हो गया उन्नीस सौ इक्यानवे में। तो उसके कारण क्या हुआ, जब ये टूटा तो भाई सबसे ज़्यादा शक्तिशाली यूएसए बन गया यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, ठीक है। तो इसी का प्रभुत्व रहा, इसी का वर्चस्व रहा। कुछ भी अगर वर्ड डाल दे तो आपको अमेरिका ही आंसर मारना है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन टेन नंबर, द्वितीय विश्व युद्ध में अमेरिका ने जापान के किस शहर में परमाणु बम गिराया था? दूसरे विश्व युद्ध में बहुत सारे स्टूडेंट को पता होगा। यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन आपका नागासाकी या इतोशिमा या मानामिसोमा या फिर हाशिमा। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए नागासाकी में। अच्छा डेट जरूर बताइएगा, बहुत सारे स्टूडेंट से मैं सवाल पूछता हूँ, आप लोग कमेंट में जवाब नहीं देते। इसका मतलब आप लोग रेगुलर पढ़ाई नहीं करते हो, सिर्फ सोशल मीडिया में टाइम पास करते हो। अगर क्वेश्चन का आंसर नहीं आता है तो वीडियो को रोक कर कहीं किताबों से आप उसको सर्च करके आप तुरंत कमेंट में जवाब दे दीजिए, इससे आपको हैबिट होगा, याद होगा, ठीक है। ये चीज़ याद रखिएगा, आपका ही काम आएगा। आगे देखिए नेक्स्ट सत्र में पूछेगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, टोटल दस क्वेश्चन हम लोग कवर करेंगे। पहला क्वेश्चन है शीत युद्ध कब शुरू हुआ था? उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ उनचास में, उन्नीस सौ पैंतालीस में, उन्नीस सौ तिरानवे में। देखिए यहाँ पर भले ही आपका ऑप्शन नंबर सी आंसर है, लेकिन आप ही से मैं कमेंट बॉक्स में, ठीक है, पूछता हूँ कितने स्टूडेंट इसका जवाब जानते हैं, कमेंट में जवाब दीजिए, क्या ये सी सही है या गलत है, ठीक है, इसका जवाब दीजिए, आदत बनाइए। क्वेश्चन नंबर दूसरा क्या आपका, मेधा पाटेकर किस आंदोलन से जुड़ी है? नर्मदा बचाओ आंदोलन, चिपको आंदोलन, दलित आंदोलन या किसान आंदोलन? ये भी क्वेश्चन मैंने आपको पिछले वीडियो में करवाया था, इसका भी जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। पिछले वाले वीडियो को देखिए, उसके बाद फिर आपका यहाँ पर आंसर मिल जाएगा। उसके बाद आंसर आप कमेंट में टाइप कीजिए, मेहनत कीजिए, ठीक है। तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या आपका, कुवैत पर किस राज्य ने अवैध कब्जा किया था? ये भी क्वेश्चन पिछले वाले वीडियो में मैंने करवाया था, तो इससे आप अनुमान लगा सकते हो कि पिछले साल पूछे गए क्वेश्चन आंसर, मतलब पिछले साल कहने का मतलब दो हज़ार तेईस नहीं, मतलब पिछले सत्र में, कई सत्र में पूछे गए क्वेश्चन रिपीट होते हैं आपके बोर्ड एग्जाम में। तो यहाँ पर देखिए कुवैत पर किस राज्य ने अवैध कब्जा कर लिया था? इराक ने, जर्मनी ने, सऊदी अरब ने या फिर ईरान ने? इसका सही उत्तर हो जाएगा इराक, ठीक है। कभी भी मिस्टेक से ईरान नहीं मार देना है, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखिए कुवैत में क्या आता है, का आता है, तो यहाँ पर का आया शुरू में, यहाँ पर का आना चाहिए लास्ट में इराक। इस तरीके से आप ट्रिक भी बना सकते हो। फोर नंबर क्वेश्चन क्या आपका, उन्नीस सौ सतहत्तर में जनता पार्टी के शासन में प्रधानमंत्री कौन बना था? उन्नीस सौ सतहत्तर में ये भी क्वेश्चन पिछले वीडियो में करवाया था, तो यहाँ पर इसका उत्तर हो जाएगा मोरारजी देसाई। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या आपका, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी?
संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? इसका सही उत्तर हो जाएगा 24 अक्टूबर 1945 को। आगे बढ़ते हैं next question six number, question number six क्या आपका नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी किस राज्य में सक्रिय है? उत्तर प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में, जम्मू कश्मीर में या फिर मिजोरम में? इसका सही उत्तर हो जाएगा जम्मू और कश्मीर में, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन नंबर, रूस में समाजवादी राज्य की स्थापना किसने की? कार्ल मार्क्स ने, पुतिन ने या फिर लेनिन ने या फिर स्टालिन ने? तो यहाँ पर देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लेनिन ने, ठीक है। ये चीज़ याद रखिएगा, बहुत बार रिपीट हुआ ये क्वेश्चन। एट नंबर क्वेश्चन क्या आपका पहला पर्यावरण शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जेनेवा में। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या आपका पूर्व के नए आर्थिक बागों की कोटि में किस देश को रखा जा सकता है? जर्मनी को, जापान को, मलेशिया को या फिर चीन को? इसका सही उत्तर हो जाएगा जापान को। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन टेन नंबर, जय जवान जय किसान जय विज्ञान का नारा किसने दिया था? देखिए यहाँ पर हड़बड़ी में क्वेश्चन को नहीं पढ़ना है, यहाँ पर क्या लिखा हुआ जय जवान जय किसान जय विज्ञान। बहुत सारे स्टूडेंट मिस्टेक करेंगे कि जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया, यहाँ पर जय विज्ञान भी जोड़ा गया है। तो यहाँ पर इसका उत्तर क्या होगा? सुभाष चंद्र बोस, इंदिरा गांधी या फिर यहाँ पर देखिए आगे ऑप्शन आपका अटल बिहारी वाजपेयी या फिर जवाहरलाल नेहरू। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अटल बिहारी वाजपेयी, ठीक है। तो ये थे आपके टोटल 20 क्वेश्चन जो मैंने आपको कवर करवाए और ये हज़ारों क्वेश्चन की अपेक्षा में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। अगर बाकी क्वेश्चन अगर वो चांदी है ना तो ये खरा सोना है, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। और जो भी नए व्यूवर है जो आपको एक भी वीडियो प्रोवाइड नहीं करा रहे क्वेश्चन आंसर को लेकर, 2024 बोर्ड एग्जाम को लेकर, प्रीवियस सत्र के क्वेश्चन को लेकर, आप उनके चैनल को सपोर्ट करते हो, उनके वीडियो को सपोर्ट करते हो, लेकिन आपके लिए जो टीचर बारहवीं से लेकर सी यू ई टी से लेकर बेस्ट यूनिवर्सिटी में एडमिशन तक आपके साथ होने वाले हैं, उनके चैनल को भी तो सब्सक्राइब कीजिए। उम्मीद करते हैं कि आप लोग सब्सक्राइब जरूर करेंगे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।